पहले nitish kumar जी ही ने ऑर्डर किया हुआ था बहाली का, वही बहाली हुआ है। वही जो है जो bihar को बदनाम किया है, जो bihar को बर्बाद किया है, वह उसको मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाह रहा है। भाजपा का मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश में yadav जी बने हैं, तब से यादवों में एक उफान सी आ गई है भाजपा के प्रति। प्रधानमंत्री बनने के लिए थोड़ा अकलियत चाहिए, थोड़ा सहमियत चाहिए और थोड़ा हौसला चाहिए और थोड़ा बुलंदी चाहिए, वह कुछ है ही नहीं उसमें। देश में कुछ नहीं बनता था, मोदी के रीजन में तेजस तक बनना शुरू हो गया।
बात करें bihar की राजनीति की तो लगातार tejashwi yadav जो हैं जनसंवाद यात्रा कर रहे हैं। अब इस जनसंवाद यात्रा का उनको कितना फायदा मिलेगा ये तो देखने वाली बात होगी जब चुनाव होंगे। लेकिन अगर उससे पहले की बात की जाए तो लगातार वहां से कभी पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के बयान भी सामने आ रहे हैं, लालू प्रसाद यादव के भी बयान जो है वो सामने आ रहे हैं, nitish kumar के ऊपर भी जो है वो तगड़ा हमला जो है वो बोला जा रहा है, तगड़ा प्रहार किया जा रहा है। लेकिन अगर बात कर ली जाए तो प्रधानमंत्री मोदी जो हैं वो भी bihar पहुंचने वाले हैं और उसी दिन जो है tejashwi yadav का भी वहां पे अपनी एक विशाल रैली जो है वो होने वाली है। इसके ऊपर किसका कितना असर पड़ेगा जान लेते हैं। क्या लगता है कि सज्जन जी की किसके ऊपर जो है किसका पलड़ा जो है वो भारी रहेगा, क्योंकि कार्यों के नाम पे tejashwi yadav जो है वो वोट मांग रहे हैं,
कौन काम किया है? आप कहेंगे जो कोई नौकरी नहीं दिया है।
नौकरियां देने का।
सी एम nitish kumar था, nitish kumar से पहले ही पहले nitish kumar जी ही ने ऑर्डर किया हुआ था बहाली का, वही बहाली हुआ है। उसमें कोई श्रेय उसका जाता ही नहीं है। वो तो थोड़ा दिन के लिए हुआ, उप मुख्यमंत्री बना, अब शायद नसीब भी नहीं होगा उसको बनने का। इस बार लोकसभा में तो उस सब का कोई का खाता भी नहीं खुलने जा रहा है, तय है।
लोग तो मुख्यमंत्री के रूप में देख रहे हैं tejashwi yadav,
पूरा bihar कोई मुख्यमंत्री के रूप में नहीं देख रहा है। वही जो है जो bihar को बदनाम किया है, जो bihar को बर्बाद किया है, वह उसको मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाह रहा है। ठीक है ना? तो वो सब नहीं चलेगी। सारे नेता लिस्टेड हैं, जितना लोग bihar को लूटा है, बर्बाद किया है और तरह तरह से कोसा है, उस सब का लिस्टेड है। चुन चुन के जनता उससे बदला लेगी। सरकार नहीं कुछ करेगी, चाहे मोदी नहीं कुछ करेगा, जनता उससे सिखाएगी सबक। और इसी लोकसभा चुनाव में सबक सिखाएगी। उसके बाद विधानसभा में धूल फांकने वाला उपाय भी नहीं रहेगा उस सब का। ठीक है। और तेजस्वी कहाँ आएगा? एक बार तो संजीवनी दे के नीतीश जी उसको ले आया, नहीं तो छब्बीस सीट पे lalu yadav सिमट चुका था और फिर संजीवनी दे दिया।
लेकिन इतिहास रहा है लालू प्रसाद यादव का bihar के अंदर, ये भूलना ये भुला नहीं सकते हम।
लालू प्रसाद जी का बहुत बड़ा इतिहास रहा है।
इतना बड़ा भ्रष्टाचार नेता कोई नहीं हुआ, वही इतिहास है उनका। जाति को दलगत हिस्से में जाके फंसाना, यही इतिहास रहा है उनका। क्योंकि yadav जी सबसे सीधा जात होता है जितना जात है। और bihar और यूपी में आप देखेंगे जो yadav जी जब से लालू जी और मुलायम जी दोनों आदमी सत्ता संभाले, bihar और यूपी मेन प्रदेश है देश के अंदर में, और दोनों का जनसंख्या जो है दोनों प्रदेश में अधिक है यादवों का, ठीक है। वो जो शांत था ना, जो रखवारी करता था yadav, उसे ये लंगटई में उतार के सबको क्रिमिनल बदमाश बनाया। आप देख लीजिए इतिहास, तबे से पूरे देश में फैल गया है ये क्राइम, ठीक है ना। पहले ऐसा नहीं था। आप ठीक बत्तीस साल पैंतीस साल पीछे जाइएगा तो कहीं कोई रिकॉर्ड नहीं था क्राइम का। ये लोग दोनों आदमी जब से आया सत्ता में, ये क्षेत्रीय दल के रूप में उजाड़ उजाड़ डाला।
मतलब जो बोला जाता है कि bihar में जंगल राज था, वो जंगल राज लालू के वक्त में आया, आप ये कहना?
हाँ, लालू के वक्त में तो जंगल राज था ही, फिर आ गया था नीतीश के समय में भी जब वो साथ हुआ, ठीक है। अब ठीक है, चूंकि भाजपा उसे कैंपेन करेगा nitish kumar को, मुख्यमंत्री तो है वो, मुख्यमंत्री के रूप में तो है, लेकिन केवल कुर्सी छाप है वो, समझिए। पावर उनके पास अभी कुछ नहीं रहा है, जो करेगा भाजपा ही करेगा, ठीक है ना। तो तरह तरह से अपना कैंपेन कर रहा है। चुनावी गठजोड़ बहुत अच्छा है और चुनाव का हालत जो है भीतर bihar का, पूरे yadav में आपको सर्वेक्षण देता हूं, जो जब से भाजपा का मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश में yadav जी बने हैं, तब से यादवों में एक उफान सी आ गई है भाजपा के प्रति, और लालू और मुलायम को दोनों को करीब,
मतलब मतलब ये रणनीति थी एक नया चेहरा जो है वो लेके आना bjp की आगे यादवों का वोट बैंक खींचने।
हाँ बहुत बहुत बड़ा है ये, और ठीक भी है, सब सब जात को दिया गया है श्रेय, ऐसा नहीं है, ब्राह्मण को भी दिया गया है श्रेय, ठीक है। राजस्थान में ब्राह्मण बना तो ठीक है, ये सारा पलड़ा जो है ना ठीक जा रहा है भाजपा का। उसका राजनीति बहुत सोधा हुआ राजनीति होता राजनीति होता है। और कैंपेन भी देखिए, जो किसी पार्टी का जो कैंपेन हो रहा है और भाजपा का जो कैंपेन हो रहा है अलग दिशा में है। भाजपा का जो कैंपेन हो रहा है वो सीधे जनता के पकड़ में है, सीधे जनता उससे प्रभावित हो रही है और सबको जो है ना नकारते जा रहा है। तो bihar और यूपी में ऐसा है हाल, जो अब इस सब के पास में वही बीस से पच्चीस परसेंट yadav जी साथ का वोटर रह गया है, सब बाकी छोड़ दिया है। आप मुस्लिम की बात करेंगे, मुस्लिम जो इधर उधर कहता है, जो भाजपा को नहीं देता है वोट, मैं तो देखा हूँ, और इस लोकसभा चुनाव में भी शायद एहसास हो जाएगा जो मुस्लिम कितने भाजपा को वोट कर रही है, ठीक है। जितने योजना है उसमें सबसे फायदेमंद भाजपा ने आज तक जो मुसलमानों के लिए किया वो congress इतना दिन में नहीं कर सकी थी, चाहे वो तीन तलाक का मामला हो, चाहे जितने सारे योजना उनके बारे में जो है ना दिया गया है वो हो, आज तक congress नहीं दिया था। भाजपा ने सब तरह से मुस्लिमों का सहयोग किया है और भाईचारा के नाते ये राम मंदिर भी स्थापित हुआ है, ऐसा नहीं है कुछ, ठीक है ना।
ऐसा कोई नहीं है, भेदभाव नहीं है जो किसी के प्रति ये है या वो है, वो सारा चीज़ ठीक है। Bihar और यूपी में लालू और मुलायम का खाता नहीं खुलेगा, ये तय है, ठीक है।
मतलब मतलब गठबंधन की अगर आप बात कर रहे हैं तो जो सीटों का बंटवारा हो रहा है उसमें भी कहीं ना कहीं congress को भी फायदा नहीं मिलेगा।
देखिए, congress तो अपने आप समाप्त हो गई, rahul gandhi इसे अपने आप समाप्त किया है, इसमें दूसरा का कोई का किसी का योगदान नहीं है। क्योंकि congress का अब कोई नेता रहा ही नहीं, सब तो चला आया पलट के भाजपा में ही। जितने आप देखें, जितने फिगर लेंगे वो करीब करीब आ ही चुका है। जो छांट है ना, जो छांट बचा हुआ है, अब अब किसको क्या कहिएगा। ये खड़गे साहब को प्रधानमंत्री बनाएगा, जिसे बोलने तक का भी थोड़ा सा जो है ना ये नहीं है। आ, हो तो गए हैं, कद्दावर नेता रहने से कुछ नहीं होता है।
कदावर नेता रहे हैं,
प्रधानमंत्री बनने के लिए थोड़ा अकलियत चाहिए, थोड़ा सहमियत चाहिए और थोड़ा हौसला चाहिए और थोड़ा बुलंदी चाहिए, वो कुछ है ही नहीं उसमें। जो मोदी के आगे कहीं से भी वो जो है ना नजर में नहीं आ रहा है जनता का, और विकल्प भी नहीं है। देश देख रहा है, पूरा युवा देख रहा है मोदी को, जो भाई ये ही करने वाला है। चूंकि कोई हद में व्यापारी को इन्होंने सहयोग किया है, उसका मूल कारण ये है, ये विदेशों से व्यापार करना चाहते हैं, तो गुजराती, ठीक है, तो गुजरात अपने आप में व्यापार के लिए प्रसिद्ध है। तो हमारे प्रधानमंत्री इस देश के गुजरात के हैं और व्यापार में वो पारंगत हैं, तो उस सभी देशों से व्यापार लेके आएंगे ही। भारत का विकास बहुत ढंग से होगा। जिस देश में कुछ नहीं बनता था, मोदी के रीजन में तेजस तक बनना शुरू हो गया, तो इसे आप कम भारी बात थोड़े समझिएगा। क्या किया इन्होंने आज तक, किया तो क्या किया किया एक चीज जो भारत और पाकिस्तान को अलग कर दिया। आज़ादी का लड़ाई दोनों साथ साथ लड़ा, ठीक है, आज़ादी का लड़ाई दोनों साथ साथ लड़ा। और जब देश आज़ाद हुआ तो नेहरू परिवार के ही द्वारा दो प्रधानमंत्री बनने के लिए जो है ना भारत और पाकिस्तान कर दिया गया, जिससे आज तक दुनिया को दिक्कत है। इसलिए दिक्कत है, भारत का यदि वहाँ संप्रभुता रहता, राज्य रहता, वो अंदर में रहता पाकिस्तान, तो वो आतंकवाद का जो पाकिस्तान शेल्टर बना है वह शेल्टर आज तक नहीं बनता। पूरे दुनिया चैन से जीता और वो पाकिस्तान के लिए अभी अमन चैन में दुनिया नहीं है, चैन में बिल्कुल ही नहीं है, क्योंकि आतंकवाद इतना कड़ा रुख से फैला हुआ है, पूरे दुनिया को वो तबाह कर चुका है। भारत पर तो ज़्यादा लगा ही है, लेकिन भारत का कुछ बिगाड़ नहीं सकेगा। जब चाहेगा भारत मटिया मेट कर देगा पाकिस्तान को। एगो भाईचारा के नाते पाकिस्तान को हमेशा माफ कर रहा है, जो भाई चलो ठीक है, सहमत हो, ठीक है ना। तो ये सब चलने वाला नहीं है। जितने राजनीतिक दल है अपने अपने फटीक से आते हैं, क्या करते हैं, नहीं करते हैं, क्या करना है, नहीं करना है। अरे लूटा लूटी सब सरकार में होती है, कौन जानता है जो कौन नहीं लूटता है, लेकिन लूटने का तरीका होता है। congress के समय में आप इतिहास देखिए, जो काला धन इतना गया बाहर, जो पूरे दुनिया का काला धन है।
तो मोदी जी ने भी तो कहा था लेके आएंगे, लाए क्यों नहीं?
मोदी जी कहे थे जो लेके आएंगे और उसका उसके लिए वो समा भी बना रहे हैं, ठीक है। वो जो जनधन नौ साल तो नौ साल तो हो गए।
दस साल, नौ साल हो गए, नौ साल हो गए सज्जन जी।
जो देश काला धन जो चला जाता है, आप जानते हैं, जो हमारे बैंक हमें टैक्स देता है, सूद देता है यदि पैसा रखते हैं, और वहाँ जो काला धन पड़ा हुआ है वो बैंक लेता है उससे सूद। जिसका काला धन पड़ा हुआ है वह देश का यही पैसे रखने का बैंक का व्यापार है और वो किसी का वापस नहीं करता है, इसलिए वो नहीं आ रहा है। मूलतः कारण ये है, बहुत प्रयास किया गया मोदी जी भी द्वारा, अभी भी प्रयास जारी है जो उसको लाने के लिए, लेकिन हकीकत में ऐसा दिखता नहीं है जो वो आ जाएगा। फिर भी दूसरा प्रयास हो रहा है, सबको खाता खुलवाया गया है, कोई न कोई प्रयास जरूर हो रहा है बहुत बड़ा, जो कुछ जनता को रिबेट दिया जाए, ऐसी कोई बात नहीं है। और राजनीति तो ऐसे होता रहेगा। अब मोदी जी इस बार चार सौ के पार गारंटी जाएंगे, उसको कोई नहीं रोक सकता है।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो देखिए bihar की राजनीति के ऊपर हमने चर्चा करी, हमारे साथ जुड़े थे सज्जन कुमार जी। आप लोगों की क्या राय है हमें जरूर बताइएगा। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए saugandh tv.
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।